Hello my dear students, welcome to the session. Today we have rank 49, All India rank 49, IIT-JAM MS 2022, Mr. Piyush. बेटा ये वीडियो लेक्चर, जो भी लेक्चर तो नहीं बोलना चाहिए, ये जो भी इंटरव्यू है ये बच्चे का लिया जाएगा अभी, और ये इस तरह से लिया जाएगा कि आने वाले जूनियर्स को, आने वाली जनरेशन्स को इस इंटरव्यू से फ़ायदा हो। किस तरह तैयारी करनी है, कौन-कौन सी बुक्स को फॉलो करना है, किस तरह का कंटेंट उनको प्रिपेयर करना चाहिए, कैसे टीचर्स के साथ अपने आप को लगा के रखना है, इन सब बातों पे अभी बात होगी। And hopefully it is going to be a very good session for all of you. Okay, over to Piyush. पहला क्वेश्चन मैं बच्चे से पूछना चाहूँगा। सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशन देना चाहूँगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। इन्होंने अपने टीचर्स को प्राउडफुल फील करवाया है, अपने पेरेंट्स को प्राउड फील करवाया है, अपने फ्रेंड्स को भी प्राउड फील करवाया है। आप समझ नहीं सकते कि ये वक्त जो इतना अच्छा रिजल्ट आता है, बच्चा क्या महसूस करता है और बच्चे को पढ़ाने वाले टीचर्स क्या महसूस करते हैं, पेरेंट्स तो महसूस करेंगे ही करेंगे। तो बेटा थोड़ी बात कर लेते हैं कि किस किस तरह उन्होंने तैयारी की और बाकी चीज़ें। तो पहला क्वेश्चन है मेरा कि बच्चे आपने कब तैयारी करना शुरू किया और किस तरह से शुरू किया, कैसे पता लगा आप लोगों को, बताइए ज़रा।
सर preparation मैंने जून एंड में चालू करी थी। मैंने सब्सक्रिप्शन लिया था अनअकैडमी का, तो वहाँ से सर आपके बारे में मुझे पता चला। फिर मैंने आपसे बात करी और फिर उसके बाद मैंने आपका रिकॉर्डेड लेक्चर्स को जो है अटेंड करना चालू करा वहाँ से। और आपने फिर मनीष सर का नाम लिया स्टैटिस्टिक्स के लिए, तो फिर मैंने स्टैटिस्टिक्स के लिए उनको उन, उनसे पढ़ा और मैथ्स का पोर्शन मैंने आपके लेक्चर से करा। और जो आपने मैथ्स के साथ साथ जो एडिशनल आपने स्टैट्स का भी पोर्शन कराया था, मैं मतलब जो आपने और मनीष सर ने कराया वो मैंने आंख बंद करके किया उसको फॉलो।
तो बेटा सेकंड क्वेश्चन है बच्चे इनके लिए, जैसे इन्होंने लेक्चर्स के लिए बोला, देखिए हमारी और मनीष सर की टीम है, हम पूरा एफर्ट करते हैं बच्चे को बेस्ट देने में, बच्चे को, बच्चा कैसे प्रॉपल करेगा, सॉरी बच्चा कैसे प्रॉपल करेगा, बच्चा कैसे आगे जाएगा उसके लिए। अच्छा, अब मैं आता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कंटेंट। कंटेंट मीन्स क्या मटेरियल फॉलो करना चाहिए या इन्होंने क्या बुक्स फॉलो की हैं, मैथ्स के लिए भी थोड़ा सा बताएंगे, स्टैट्स के लिए भी थोड़ा सा बताएंगे, क्या क्या चीज़ें सफिशिएंट रही इनके लिए, प्लीज़।
सर लेक्चर्स जो थे आपके और मनीष सर के, वो तो अपने आप में ही काफ़ी सफिशेंट थे। और इसके अलावा मैंने जो आपने बुक लिखी थी रियल एनालिसिस वाली, और मनीष सर की जो दो बुक थी स्टैट्स की, उसको मैंने रेफ़र करा था बस। और सर और इसके अलावा तो कुछ नहीं करा था।
स्टूडेंट्स वन मोर थिंग, आप सब लोग देख ही रहे हैं पिछले दो साल से किस तरह का अप डाउन चल रहा है। कभी कोरोना का वेव आ जाता है, कभी ऊपर हो जाता है, अप हो जाता है, फिर डाउन हो जाता है। You know, इससे तैयारी करने में जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनको परेशानी तो होती ही होती है। वो देखने में तो लगता है कि घर पे बैठे हुए हैं, लेकिन अब because जो एग्ज़ाम एंट्रेंस एग्जाम्स में उनका लेवल आप लोगों ने देखा होगा, जब वो लेवल डाउन नहीं कर रहे हैं तो बच्चे को चाहिए कि तैयारी का लेवल भी डाउन ना करें। तो उस उसके लिए भी मैं आई I think आप सब लोग समझ सकते हैं कि सभी परिवारों में कोई ना कोई इस इस बीमारी से या और किसी बीमारी से थोड़ा परेशान रहे, तो उस चक्कर में बच्चे की तैयारी पे भी अफेक्ट पड़ता है, कंटिन्यूएशन पे भी अफेक्ट पड़ता है। तो उस बीच इनका क्या रहा, इनके साथ भी थोड़ा शेयर करते हैं हम प्लीज़।
सर preparation के बाद काफ़ी टाइम ऐसा रहा कि काफ़ी लो फील होता था, डाउन फील होता था, कोविड था, सब लोग घर पे थे अपने, और मतलब preparation में सर प्रॉब्लम सही में आती है उसमें और कंसंट्रेशन नहीं बन पाता है। तो सर ऐसे समय में मैंने क्या करा था कि मैं थोड़े थोड़े चीज़ें करता रहता था। जैसे मैं एकदम किसी चीज़ को मैंने छोड़ा नहीं था। जैसे अगर मैं दिन के तीन लेक्चर आपके करता था तो मैंने उसको एक कर दिया था, और मैं थोड़ा सा मतलब बाहर भी अपने दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करने लगा, तो उससे सर थोड़ा हेल्प मिला, फैमिली ने भी सपोर्ट करा।
हाँ, एन इम्पॉर्टेंट थिंग बच्चे, क्योंकि IIT-JAM की तैयारी करनी है, इतने बड़े एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, तो ये बहुत ज़रूरी है जूनियर्स को ये जानना कि आपने किस तरह से तैयारी की। जैसे शुरू शुरू में क्या होता है, अगर कोई बच्चा ज़्यादा मतलब मान लीजिए एग्ज़ाम में आठ महीना है या दस महीना है, तो तैयारी किस हिसाब से कर रहा है बच्चा, और अगर एग्ज़ाम में चार महीने बचे हैं तो तैयारी किस हिसाब से कर रहा है, एग्ज़ाम में दो महीने बचे हैं तो तैयारी किस हिसाब से करनी है, इस पर थोड़ा लाइट थ्रो कीजिए।
अ, सर तैयारी तो सर जून जुलाई में मैंने जब स्टार्ट करी थी तो मैंने फ्रॉम बेसिक्स चालू करा था, क्योंकि बहुत सारे कॉन्सेप्ट सर क्लियर नहीं थे उस टाइम। और सर जैसे आपने कराया था कि through out the year syllabus दो तीन बार रिवाइज होते जा रहे थे उससे, तो सर उसने बहुत हेल्प करी थी और कोई एडिशनल रिवीजन की ज़रूरत नहीं पड़ी लास्ट में। और मतलब बहुत सारे लोग कहते हैं कि मतलब लास्ट में जा कर के कुछ नया नहीं पढ़ना है, कुछ नया नहीं करना है, तो सर आपके <laughs> लेक्चर्स में तो हमेशा कुछ ना कुछ नया रहता था। और <laughs> और मैं हमेशा से ही वही लेक्चर अटेंड करता था, मतलब टिल लास्ट डेट तक मैंने आपके लेक्चर्स देखे थे।
पीयूष, एट द एंड बच्चे, आप ये जो आपको सक्सेस मिला है इसके लिए आप किन किन को क्या क्या चीज़ें डेडिकेट करना चाह रहे हैं? Parents of course, friends, teachers and जो भी अंदर से दिल से आवाज़ आ रही है, थोड़ा दिल की आवाज़।
सर जो भी रैंक आया है सर ये डेडिकेट तो मैं आपको और मनीष मलिक सर को करना चाहूँगा, क्योंकि सर बहुत सारा समय मैं, मैंने आपको बताया कि डाउन फील होता था, तो मैंने मनीष सर से और आपसे बात करके ही मुझे मोटिवेशन मिला बीच बीच में।
Thank you बेटा कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है आप लोगों का, तो आप सीधा हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। एंड uh, अभी इनका इंटरव्यू आया है, अभी बाकी बच्चों का भी इंटरव्यू आएगा, और इस बच्चे को आगे के भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you sir.
चलो, थैंक यू बच्चे।